असामने कूम मैं हुमार्या रिज्वी फ्राम लीड मार्केटिंग और आज हमारे साथ मौझूद है लीड मार्केटिंग की सीनियर सेल्स एक्जेकिटिब फजर शेर्ग असामने कूम फजर कैसी हैं मैं बिकूल ठीक ठाक हूं मार्या आप कैसी है अलहम्दलिला ठीक ठाक हूं आज जिस सुसाइटी की मोस्ट फ्रिकेंट्ली आस्ट के अवाले से हम डिसकॉशन करेंगे वो है ब्लू वर्ड सिटी जैसे के फजर हम सब जानते हैं कि आप ही क्लाइं जाँ दाख हूं में जिइ स सहागी है मुल्किल के से अजह अपाइं से घ्चर्णी लेते हैं में टाइडियने के ढार टाह् cases मैंदल्री ना काईडिया है अछ ठीक है तो आप में जहां टेस्स के लोकेशिन के हवाले से काई किया तो आप नाइने बदाएंगे हिसकी टोटल लांग के पर बना हुए्पर बिल्कुल जहां तक इसकी लैंड के हमाले से बात है, इनका फूचर प्लान है वो है तक्रीबन एक लाख कनाल लैंड का अभी जो इनके पास प्रूवल्स के साथ जो लैंड इनके पास वाक्या है वो है 47,000 की हिसाब से जिसके उपर construction और development स्टार्ट हुई है, फिस्के एक साल से अगर आ जो 47,000 की जो लैंड है वो उस लैंड के उपर इनकी development भी हो रही है और इनकी construction बेचा रही है इनका जो फूचर प्लान है इनका वो टोटल एक लाख कनाल लैंड का है बाकि जो इनको अप्रूवल्स मिले हुए हैं जैसे के साथ नजीर सहाब ने बताया भी उफुद परसनल जी बिलकुल मारिया देखे मारिया होता असल में ऐसे है कि जब भी कोई society कोई private society जब डिवेलप होती है तो उसके पास एक दो दिन में या बहुत जल्दी नहीं मिलता नहीं आ जाता प्रॉपर ली society जो है वो अप्रूफ करवाई जाती है अपनी land अप्रूफ करवाई जात है हर चीज को देखने के बाद आपको पूरी society का कोई एक NOC मिलता है आपको पूरी जितनी भी आपकी society है जैसे के ब्लूवर्ट city जो के एक लाफ कनाल पर मुश्नमिल ए ठीक है इसका पूरा जो नोसी होगा वो एक ही होगा और वो एनोसी आपको प्रॉपर ली आपकी प्रॉपर लेकिन जिस तरह से इनकी development हो रही है और जितनी भी चीजे इस सोसाइटी के अंदर अभी तक हुई है उसको अगर मद्दे नजर रखा जाए तो इस सोसाइटी को जल्दी नोसी मिल जाएगी जो ना ठीक है तो हम दे तो यह भी सुना है कि यह सुना है कि यह सुन बुटेश काउनसल दोनों के अंडर यह सुसाइटी आति इसको परूवल साप्रुवल मिलाओए वह कि दिस्टिर्क काउंसल से मिलाओँ है तो हमें फ्रह से इनके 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 डिवलोपर उतरी है वहं साथनसीर तो अप कर आईमीन को तो तू आमन्न को थूटी बेग्वा जो अगर लहूर में जो इनका Blue Sapphire के नाम से प्रोजेक्ट है अगर बिल्कुल आपको आइडिया हो अगर Blue Sapphire के नाम से जो इनका प्रोजेक्ट है वो लहूर में मुल्तान रोड पर वाकिया है जो के LTA अप्रूवड है उसके लावा Blue Group of Companies और मजीद बहुत सारे प्रोजेक्स मुल्तान में फैसलाबाद में बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्स हैं जो इनके बहुत अच्छे डिलिबर्ड है अच्छा फजर हमें थोड़ा से इनके ब्लॉक्स के बारे में काईड कर दें कि कितने ब्लॉक्स हैं और हर ब्लॉक में क्या स्वेशियालिटीज जी जरूर मारिया मैं आपको इनके जो तीन मेन ब्लॉक्स हैं उनके हवाले से बता देती हूं सबसे पहले जो इनका ब्लॉक आजाता है वो जर्नल ब्लॉक आजाता है जर्नल ब्लॉक के बाद जो इनका ब्लॉक आजाता है वो ओवर्सीज ब्लॉक आजाता है तो जर्नल ब्लॉक में जो इन्होंने केटेगरी दी वी है प्लॉट्स की उसमें पांच मर्ला, आठ मर्ला, दस मर्ला, एक कनाल और दो कनाल कमर्शल केटेगरी में अगर आप देखें तो पांच मर्ला कमर्शल और दस मर्ला कमर्शल है इसी तरह अगर आप comparison करें overseas block में, तो overseas block में इनकी category जो plot की आजाती है, वो आजाती है, 7 मरला, 10 मरला, 14 मरला, एक कनाल और 2 कनाल, उसी तरह से जो commercial categories हैं, वो 5 मरला और 10 मरला की है, अवामी residential complex, जो के इनका बहुत famous block है, उसमें अगर आप देखें, तो उसमें इनकी जो residential plots दिये हैं, वो दिये हैं, 3.5 मरला के, लेकिन जो उसके इलावा जो highlight की वी है, उस block के अंदर वो है, आपके 3.5 मरला के डिपलेक विलाज और अपार्टमेंट्स, इनके आजाते हैं, इनके आजाते हैं, studio अपार्टमेंट, 1-bed और 2-bed अपार्टमेंट्स, अजा पुछर आप काई और यह हमारे वीवर्स को यह चीज पताया है कि इस सुसाइटी में क्या attractive चीज है, किस सुसाइटी यह जो सुसाइटी किस माइंड़ के साल बनी है, सबसे पहली बात चो मैं आपको बताऊंगी वो यह है कि इस सुसाइटी वर्ल्स टूरिस्ट अट्रक्शन बनाई जा रही जो कि चाइना की कोलाबोरेशन से बनाया जा रहा है उसके इलावा जो होर्ष मैस्वाट है वो इस सुसाइटी में बनाया जा रहा है बुर्ज अरब का जो रप्लिका है वो इस सुसाइटी में बनाया जा रहा है जो कि ब्लू वर्ट के ओफस के नाम से जाना जाएगा तो इस सुसाइटी में अगर देखा जाएं तो वह सब अट्रक्शन मोजूद हैं जो कोई भी बाहर जाकर ढूने का या बाहर की मुलकों में लोग को देखने को मिली तो पर तो पर तो यह इंवेस्मेंट पॉइट पॉइव से बात अच्छी इंवेस्में नहीं रहेगा कोई भी आपना घर बनाते हैं इन फ्यूचर वहाँ पर उस सुसाइटी में रह रहे हैं जहां पर यह फैसिलिटीज भी है यह अट्रक्शन भी है तो थोड़ा सा में इंवेस्मेंट पॉइट पॉइव से भी इस प्रोजेक्ट में करते हैं वह इस ताइम पर क्यों के वह इस ताइम प्रोजेश कोंपलेक्स तीनों में जिस जिस ब्लॉग में इंवेस्मेंट करते हैं चार साल का इजी इंस्ट्रॉलमेंट पर प्लान अगर आप इसकी इंवेस्मेंट के हिसाब से देखें तो अगर मैं आपको कंपैरिजन करके बताऊं इनके जो आज से जह महीने पहली और इसमें जो इंक्रीजर आएं जो इंकी जंक्स साहा sunday है क्यों एक सिसी बी सुसाइटी में जाएट तब आता है जिए जिए इब दुप बग़ती उधिए, इसमें अगर किसा आप इस बना आती है जहति है चापुत झाइक्ट इसान आपने के लाग उगतto से पहाईज A.P.R. stands for Advanced Payment Recept यह बेसिकली इस तरह से है कि जो हमारा Overseas Block है, जो इस सोसाइटी का Overseas Block है, उसमें आपको मंथली इंस्ट्रॉलमेंट्स के ओपर डिस्काउंट ओफर दी जाती है कि अगर आप इनके rates को comparison करें, इनका जो साथ मरले का 13,50,000 वाला rate था, अब वो move on हो चुका था आज से दो से तीन महीने पहले 15,40 पे, लेकिन 15,40 से आप ट्रांसफर हो चुका है 19,25 पे, ठीक है, तो अगर आप इनके हिसाब से अपनी payment को adjust करवाना चाहते हैं, थू अगर 13,50 जो पेमेंट है, आपकी जो बुकिंग है, अगर आप उस पे adjustment करवाते हैं, तो आपको जो फॉर्म मिलेगा, आपको 30,000 का मिलेगा, चीक है, और आपको फॉर्म के ओपर आपको discount मेल जाता है, और आपको पिछली अगर आपको monthly installment के ओपर नहीं की वी, तो आपको discount के साथ आ तो हमने खार आपकी वीडियो देखी ते जिसमें आपने जो हाली में बैलेटिंग होई उसका रिसल्ट करने के बी तरीक आपने तो काईनिया थोड़ा से भी बताएं कि इसकी बैलेटिंग का क्या प्रोसीचर है और कितने मांस पाद इसकी बैलेटिंग होती है और उसमें जो प्राइवेट सुसाइटी जो होती है वो बैलनिंग प्रोसेस अपनी करती है जब आपके क्लाइट के 50% अमांट प्राइटी जब कोई भी करवाते हैं आपकी 50% परशेंट पे हो जाती है उसमें कोई हाट इन फास्ट रूल नहीं है कि आपने स्टार्टिंग में पे करना ह अपनी परशें हो जाती है यह कि अपनी मरसी होती है ठजब आपको पेविंट दे देते हैं यह आपके 50% रवांट क्लीर हो जाती है तो जो बैल्लटिंग क्रोसेस होती है आटामेट इसमें आपका नाम एग्जस्ट चाहता है थ्जू ठूह कंफूटर साथ महीने के अंदर अंदर आपको पोजेशन दी जाती है तो यह बैलोटिंग का प्रोसेजर जह है यह हर कितने महीने बाद होता है देखे मारिया जैसे कि अगर मैं ब्लु वर्ड के हवाले से आपको बताऊं तो ब्लु वर्ड में जो लास्ट बैलोटिंग हुई थी जर्नल की एक बैलोटिंग होगी उस हिसाप से हर छे माहीने के बाद इस सोसाइटी की एक बैलोटग हो हुई है इसके साथ-साथ मैं आपnant लोगों को एक और बात बताधे ज questo हालि में की ओवर्सीम ब्लाओङ की बैलटिंग हूई है यह दो महीने के बाद और बलोग की एक और बैल इनके बार में भी तुरा अज़ा बताती चलेंगे कि इनका क्या रोल इपने वोल सिटी वी जी बिलकुल मारिया! सबसे पहली बात तो मैं आपको यह बताऊंगी कि जैसे कि आपने इनके इंपैसिटर्स के बारे में बात की जो हाली में इनकी बैलोटिंग हुई है उसमें जो मोस्ट कॉमन शक्सियत थी वो शाहिद खान अफरीदी सहाब की थी जो कि खुद इस बैलोटिंग का पार्ट बने थे और उसके साथ साथ उन्होंने इस सुसाइटी के साथ यह भी प्रॉमिस किया है कि इस सुसाइटी में जो क्रिकेट स्टेडियम बने जा रहा है क्रिकेट जो बनेगी उस क्रिकेट अचैडमी को शाहिद खान अफरीदी सहाब उसमें जो लोग पार्ट लेंगे जो भी क्रिकेट सीखना चाता है खान साथ खुद तमाम लोगों को ट्रेनिंग देंगे उनके जो ब्रैंड इंबसेडर है वो हमायो साहिद साहब है शाहिद साहिद का खाना फरीदी सहाब के साथ इनका ये कनेक्शन है कि उन्होंने ये फ्रमिस किया है कि जो क्रिकट अकैडमी है उसको शाहिद खाना फरीदी सहाब आउन करें ठीके फचर तो अकॉरिंट अगर हम लोग देखे तो ये सुसाइटी हमारे क्लाइंस के लिए जो पीसमें इन्व हुआ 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 है